आप सब लोग कैसे हैं I hope आप सब लोग स्वस्त होंगे और मस्त होंगे आप सब लोग को नवरात्र की बहुत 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 शुब कामना है और हैपी नवरात्र all of you my friends आज कल था सत्मी तो मैंने कल फास्ट रखा दा और आज है अस्टमी वैसे तो हर बार हम सुभई जिमा देते हैं कन्याओं को मगर अभी जो हमारे पंडिगी हैं उन्हें हमने पूछा तो ने बोला कि दो बजे के बाद में अच्छा लगी तो बहुत ही अच्छा लग रहा है म और जैसे सुबोए जो होता था, उसकी तो रोनोть hobby अरोग भी चेंज हो गया है, हर चीज रूरर, regulation सारा चेंज जो खया है, पहले ऐसा नहीं होता था, पहले तो जो time तो time था, हर साल तो हम सुबह भी करता थे, में अब पता नहीं क्या सीज ऐसा है कि ASTME, तो इसलिए अब जैसे पंडी जी बोलते हैं विसले से हमें रूल करने पड़ते हैं दोस्तो पहली नौरात्री में मैं अपना ब्लॉग नहीं बना पाई प्यूंकि बहुत ही जादा विजी सुदूल था और मुझे बिल्कुल भी टाइम नहीं बिल पाया और सबसे खास बात जाद पाते कि पहला नौरातरी स्टार्ट लुग है थार्ट पड़ा था और आज अश्टमी है जिमा रही हूं और पूजा पूजा में दोस्तों बहुत जादा देर हो गया था क्यूंकि आज बाबा का भी दिन है वहाँ बहुत बहुत लंबा पूजा चला मेरा लेकिन वह फूजे में भी मजा है और और माता मैं आपको बताना चाहते हैं दोस्तों पहले मैं अखंट दिये से ना बहुत डर लगता था कि लोग बोलते थे कि अखंट दिया जलाने ते पहले दस बार सूजा चाहिए क्यूंक बीच बुझ जाता है वह अगर बुझ गया तो फिर अच्छा नहीं होता है तो मेरी एक दिल में तमना थी कि मैं अखंट दिया जलाओं मगर मुझे डर भी लगा रहता था कि लोग ऐसा सा बोलते हैं फिर ही मैंने मतलब आज मुझे तीन-चार साल हो गए अखंट दिया ऐसे ही नो दिन आठ दिन आज अस्टमी है कैसे कटा मुझे नहीं पता रात को भी मैं सिर्फ एक बार जब चेक करने उपती हूं कि दिये में तेल की ज़रुत नहीं है ऐसे जहांके देखती हूं तो बिल्कुल बस माता की किरपा सब दिया अपने अराम से अपने धून में जलते ही रहता है मतलब मुझे इतनी कठिनाई नहीं हुआ ने तो मुझे बहुत डर लगता था कि मैं अखंड दिया कैसे रखूं और मैं कैसे देख भाल करूं और मुझे कभी दर दोर जाना भी पड़ता है अब मुझे बहुत अच्छा लगता है कि माता देख देती है और इषवर हो इशवर तो हर जगा है मेरे बाबा जो भी विश्प करो जो भी विश्प मांगो मेरे बाबा और माता कुरवही कर देते हैं तो मैं तो माता से हाठ जुड़के सब के लिए बोला है कि सब की मनों सकनरा सो नहीं कfarेवास這個 करने और एक बजय बनाने जाओंगी मैं पूरा पूरी हल्वा बनेगा और हाँ दोस्तों मैं ना चने में आलू डाल के बनाती हूं तो मेरी कन्याओं को बहुत अच्छा लगता है बोलते हैं कि आंटी सब जगां तो क्या बोलते हैं शुखे चने मिलते हैं और आपके यहां जो है यहां चर्णा मिलता है ना वहमें इतना पसंद आता है कि मैं क्या बता हूं मतलब बहुत अच्छा लगता है हुए जब कन्या ऐसे बोलते है तो वह एक दिन पहले से आगे सटार्ट करें लगें कि अ़्वीं करब कर्या कि मॉनिंग माताना क्योंकि अब थोड़ा टाइम च कोशिश करूंगी और मिलतू मैं आपको आगे हलो अपना नाम बता दो पर और वाँ और एक बच्चा और रहा गया जोड़ से सबसे चोटी कन्या जोड़ से चोटी कन्या और इतनी क्यूट कि मैं आपको बताने सकती एक नी रो रही है खुश होके अराम से इंजॉय कर रही है सारे बच्चे को देख रही है इसके भाईने से गूदी ले रखी है और बहुत ही खुश है ये बच्चा और हाँ दोस्तों मैं जब इन लोग को मैंने कन्याओं को मैंने भोग लगाया खाना खिलाया तो मैं वह शूट नहीं कर पाई क कि इतनी बिजी हो गई थी और सारे बच्चे छोटे थे कोई भी मतलब ध्यान नहीं रहा है कि कोई मतलब वह शूट करे इसलिए बच्चों ने अच्छे से खाया और बहुत ही इंजॉय किया बच्चों ने खाने को और खाने में बना था वही आलू वाला चना पूरी हल्व और बहुत अच्छा लगा इन लोग को खा के अब मैं अपने ब्लोग का ही करती हूँ एंड आप सब लोग को अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करें आप सब लोग को वन्स अगेन हैपी नवराती अल अफ यू उसमें हाथ निमानना